हेलो दोस्तों, मैं निलेश पटले। तो आज हम बात करेंगे library business se earning. तो library business से हम स्टार्ट करके कितनी Earning कर सकते हैं वो जानेंगे, कितना इन्वेस्टमेंट होगा, कितना प्रॉफिट मार्जिन होगा, वो आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले लिखा है इन्वेस्टमेंट। तो टोटल इन्वेस्टमेंट आज का हमारा है दोस्तों दस लाख पचास हज़ार का। क्योंकि मैं library business plan के ऊपर दो वीडियो और बना चुका हूँ, तो उसमें कमेंट्स आए थे कि कुछ चीज़ें कम रेट की है, कुछ चीज़ें ज़्यादा रेट की है, तो ये प्रॉपर अच्छे से डिस्कस करके हम बना रहे हैं। तो टोटल इन्वेस्टमेंट है दस लाख पचास हज़ार का, देखिए दोस्तों। और इसके बाद हम आ जाते हैं फर्नीचर। तो फर्नीचर कितने सीट का बनेगा दोस्तों? सौ सीट का बनेगा। तो सौ सीट का फर्नीचर बनेगा हमारा। तो एक सीट का कॉस्ट आएगा दोस्तों सात हज़ार रुपये। तो सात हज़ार रुपये एक सीट का कॉस्ट, तो सात हज़ार इंटू सौ करे तो सात लाख, सात लाख रुपये, सात लाख रुपये गाइस। तो आगे बढ़ते हैं हम दोस्तों। लाइटिंग क्या है, फर्नीचर में लाइटिंग की व्यवस्था होगी। एक फर्नीचर जो होगा उसी में बोर्ड एक रहेगा, तो लाइटिंग का कॉस्ट हमारा बीस हज़ार रुपये का दोस्तों। और इसके बाद हम आ जाते हैं एसी। एसी में पिछले वाले वीडियो में बहुत सारे लोग कमेंट्स किए थे कि बीस हज़ार में कोई एसी नहीं मिलती, बीस तीस हज़ार में, तो इस बार हम कॉस्ट बढ़ा लिए हैं। तो एसी पाँच नग दोस्तों, और एक एसी का कॉस्ट है चालीस हज़ार रुपये, तो पाँच एसी आएगा, तो पाँच एसी इंटू चालीस हज़ार, तो टोटल दो लाख रुपये, दो लाख। इसके बाद हम आ जाते हैं वाईफाई के ऊपर। देखिए चौथे नंबर पे है हमारा वाईफाई। वाईफाई भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है library में गाइस। तो library में वाईफाई का जो कॉस्ट है वो पाँच हज़ार रुपये का है। और इसके बाद हम आ जाते हैं सबसे रूम रेंट। अगर आपका खुद का पर्सनल कमर्शियल बिल्डिंग है या फिर आपका खुद का रूम है तो आपको रूम रेंट नहीं लगेगा। पर अगर आप रेंट से लेते हैं, सिटी में लेते हैं, तो बीस हज़ार रुपये आप सिटी के अंदर रूम आराम से मिल जाएगा। इसके बाद हम आते हैं लाइट बिल। लाइट बिल बीस हज़ार रुपये पर मंथ, बीस हज़ार रुपये का पर मंथ लाइट बिल आएगा। इसके बाद पानी बिल, पानी भी आप आरओ का मंगवाइएगा, क्योंकि आल फैसिलिटीज़ दीजिएगा आप, क्योंकि इन्वेस्टमेंट दस लाख पचास हज़ार का है। तो पाँच हज़ार रुपये का पानी बिल मान लीजिए। एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजिंग बिजनेस की जान होती है दोस्तों, तो एडवर्टाइजिंग आप अपने एरिया में बहुत अच्छे से कराइएगा, और एडवर्टाइजिंग से ही आपकी जो library है नहीं रहेगी तो लोगों तक उसका पता चलेगा। तो एडवर्टाइजमेंट में पचास हज़ार रुपये, एडवर्टाइजमेंट में ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों एडवर्टाइजमेंट कराइएगा आप, होर्डिंग लगवाइएगा और डिजिटली भी ऐड चलवाइएगा, तभी लोग जानेंगे। और इसके बाद हम नौवें नंबर पे आ जाते हैं मैनेजमेंट, जो कि मैनेजमेंट है तीस हज़ार रुपये का, जो कि library में हर महीने मैनेजमेंट आपको लगेगा, उसमें आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों।
तो ये तो होगा यह हमारा इन्वेस्टमेंट दस लाख पचास हज़ार रुपये का। इसके बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरी, जब इतना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो प्रॉफिट कितना होगा महीने का, तो उस पर बात करते हैं। तो ये रहा दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन। प्रॉफिट मार्जिन रहा सौ सीट हमारी बनेगी तो सौ सीट बनेगी। एक स्टूडेंट स्टूडेंट का फीस रहेगा पंद्रह सौ रुपये। और पंद्रह सौ इसलिए रहेगा, कुछ लोग बोल रहे थे कि फ़ीस पंद्रह सौ रुपये नहीं देंगे, तो प्रीमियम अगर आप फैसिलिटीज़ देंगे तो फ़ीस फुल टाइम की पंद्रह सौ लोग देंगे अगर उनको अच्छी क्वालिटी मिलेगी तो। तो पंद्रह सौ रुपये एक स्टूडेंट का फ़ीस मान लीजिए। तो ऐसे सौ स्टूडेंट आएंगे, सौ स्टूडेंट आएंगे तो एक स्टूडेंट पंद्रह सौ रुपये, तो इंटू डेढ़ लाख रुपए, एक इंटू पंद्रह सौ is equal to डेढ़ लाख रुपए। डेढ़ लाख रुपए आप एक महीने में अर्न करेंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं, डेढ़ लाख रुपए तो हम अर्न करेंगे, पर इसमें खर्चा महीने का कितना आएगा, तो वही लाइट बिल मान लीजिए आप, उसके बाद लाइट बिल बीस हज़ार रुपये का, रूम रेंट आपका बीस हज़ार रुपये का, वाईफाई पाँच हज़ार रुपये का, वाईफाई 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 पाँच हज़ार रुपये का और पानी बिल पाँच हज़ार रुपये का। तो टोटल हर महीने का जो कॉस्ट आएगा वो आपका आएगा पचास हज़ार रुपये का। तो डेढ़ लाख रुपए हर महीने सब स्टूडेंट से आएगा, तो डेढ़ लाख इन माइनस पचास हज़ार, तो टोटल एक लाख रुपए आपका एक महीने में प्रॉफिट। दस लाख पचास हज़ार खर्च करके आप एक लाख रुपए एक महीने का कमा सकते हैं। और यह चीज़ें खोलनी हैं और आपको नॉलेज नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, आप मुझसे कॉल में भी बात कर सकते हैं। और वैसे भी मैं तीन बिजनेस प्लान दे चुका हूँ library के ऊपर, और ये पूरा डिटेल्स के साथ आपको मैं प्लान दिया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और ऐसे ही बिजनेस प्लान देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। हर एक दिन मेरे चैनल पे बिजनेस प्लान आएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।